दिन पर दिन पेट्रोल डीजल की कीमतें आस्मान छूती जा रही हैं लोगों को उम्मीद थी कि बजट में थोड़ी राहत मिलेगी लेकिन आज प्रतिशत रोड़ सेस्ट लगा कर सरकार ने जनता पर और बोच टाल दिया इस परति महंगाई से जहां लोग द्रस्थ हैं तो महीं विपक्षियों ने सरकार के खिलाफ हल्ला बोल दिया है आज संसत परिसर में तेल की बड़ती कीमतों को लेकर टीमसी ने प्रदर्शन किया बड़ती महंगाई को लेकर अब तक विपक्षी पार्टियां सिर्फ सड़क पर ही प्रदर्शन कर रही थी लेकिन अब तो उन्होंने सदन में भी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है तेल की कीमतों को लेकर टीमसी ने संसत परिसर में राश्रुपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा के सामने केंद्र सरकार के खिलाफ नारे लगाए टीमसी की नेताओं ने कहा कि ये सरकार जनता को महेंगाई के बोच के तले दबाना चाहती है जहां संसब करीसर आज सरकार के खिलाफ नारों से गूंज उठा तो महीं लोक सभा में भी पार्टी सांसद बीजबी को घेड़ने से पीछे नहीं हटे संसर सुधी बंदोपाध्याय ने कहा कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें आस्मान चूरही है जिसके कारण लोगों का जीवन कठिन हो गया है उन्होंने ततकाल बढ़ी कीमतों को वापस लेने की मांग भी की है डिविलाइफ की रिपोर्ट